Hello friends, welcome back to my channel. मैं हूँ आपकी दोस्त कीर्ति। फेस वॉश करने के बाद आप ये मॉइस्चराइज़र सिर्फ 15 डेज तक ट्राई कर लो, आपके फेस से झाइयाँ चली जाएगी, आपकी झुर्रियाँ भी कम होगी, साथ ही साथ आपकी स्किन से फाइन लाइंस और रिंकल्स भी रिड्यूस होंगे। और इसकी खास बात यह है कि आपकी स्किन इससे सालों साल जवान दिखती है। आप लोग सोच रहे होंगे मैं कुछ भी ऐसे ही बोल रही हूँ, तो आप लोग एक बार इसको पूरा देखिए और इस क्रीम को बनाइएगा, आपको इतना अच्छा रिजल्ट मिलेगा कि आप इसके रिजल्ट देखकर हैरान हो जाओगी। तो चलिए देख लेते हैं इसके लिए आपको क्या करना है। सबसे पहले आपको छोटा सा काम करना है, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना है। इस क्रीम को बनाने के लिए आपको लेना है दो से तीन चम्मच चावल और दो चम्मच अरसी के दाने। चावल आपकी स्किन से झाइयों को कम करने में हेल्प करता है। अरसी आपकी स्किन से फाइन लाइन रिंकल्स को रिड्यूस करता है। यही आपकी स्किन को सालों साल जवान रखती है। आप गूगल करके देखिएगा, ये एजिंग साइंस को कम करने में बहुत हेल्प करती है। आपको लेना है एक भगोने में पानी, इसमें आपको ये अरसी के दाने और चावल आपको डाल देना है। अब आपको इसे 10 से 15 मिनट तक अच्छे से पकाना है धीमी आंच पे। 10 से 15 मिनट आपको अच्छे से पकाना है। जब ये पक रहा होगा तो आप देखोगे ये जेल जैसा बनने लगेगा। जब ये जेल जैसा बन जाए तो आप गैस की फ्लेम को ऑफ कर देना। ठंडा होने के बाद आप इसे एक बाउल में निकाल लीजिए। चलिए अब बनाते हैं एजिंग साइंस को कम करने वाली क्रीम। आपको इसके जेल को एक बाउल में निकाल लेना है, जिसमें आप स्टोर करना चाहते हो उसमें आप निकाल लो। एक डिब्बी हो या फिर आप एक बॉटल किसी में भी आप ले सकते हो। अब आपको इसमें ऐड करना है एक से दो विटामिन ई की कैप्सूल। मैं थोड़ा सा बना रही हूँ इसलिए मैं एक डाल रही हूँ, आप अगर ज़्यादा बना रही हो तो आप दो से तीन डाल देना। ये आपकी क्रीम को लॉन्ग लास्टिंग बनाता है, आपकी स्किन से झाइयों को कम करता है, दाग धब्बों को हल्का करने में बहुत मदद करता है। फिर आपको इसमें डालना है थोड़ा सा aloe vera gel. Aloe vera gel आपकी स्किन को हाइड्रेट करता है, आपकी स्किन को लाइट करने में हेल्प करता है। इन सभी को डालकर अच्छे से मिक्स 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 कर दीजिए। ये सभी मिलकर आपकी स्किन पे एक मैजिक का काम करते हैं। आप लोग देख सकते हैं कितनी लाइट वेट क्रीम है, इसे ऑल स्किन टाइप के लोग यूज़ कर सकते हैं। चलिए दिखाते हैं इसको यूज़ कैसे करना है। आपको इसे दिन में दो बार यूज़ करना है, एक सुबह उठने के बाद, एक रात में सोने से पहले। जब भी आप सुबह उठो या फिर आप रात में सोने जा रही हो, पहले आप अच्छे से फेस वॉश कर लो। उसके बाद एक मॉइस्चराइजर की तरह आप इसे डॉट डॉट करके अपने पूरे फेस पे अच्छे से लगा लो। आप कोशिश करो कि इसकी एक थिक लेयर लगाना ताकि ये अच्छे से काम कर सके। इसको लगाकर दो से तीन मिनट तक अच्छे से मसाज करिए ताकि ये क्रीम आपकी स्किन में अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाए और ये अपना काम अच्छे से कर सके। इसको लगाकर अगर आप मॉर्निंग में लगा रही हो तो उसके बाद आप अपना सनस्क्रीन लगा सकती हो, अपना कोई भी काम कर सकती हो। अगर आपने रात में लगाया तो इसे लगाकर फिर आपको सो जाना है। सुबह उठकर आपको नॉर्मल पानी से वॉश करना है।
ऐसा आपको 15 डेज़ तक डेली करना है, आपके डार्क स्पॉट लाइट होने लगेंगे, आपके पिगमेंटेशन भी लाइट होने लगेंगे। ये क्रीम मैंने अपनी मम्मी को दिया था, उनके स्किन पे इतना ज़्यादा फ़र्क दिखा है कि मैं इसके रिजल्ट देखकर हैरान हो गई। इसीलिए मैंने आप लोगों के साथ ये शेयर किया। तो आप लोग एक बार ज़रूर ट्राई करना, इसके इतने अच्छे रिजल्ट हैं, आप लोग इसके रिजल्ट देखकर हैरान हो जाओगे। तो आप लोग भी इसको ट्राई ज़रूर करना। इस वीडियो से रिलेटेड अगर कोई भी क्वेश्चन है तो आप मुझे कमेंट करना बिल्कुल भी मत भूलना, मैं हर कमेंट का रिप्लाई ज़रूर दूंगी। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना भी मत भूलना। अगर आप वीडियो से रिलेटेड या फिर कुछ भी skin care हेयर केयर से रिलेटेड कोई भी Suggestion देना चाहते हो तो मुझे कमेंट करना। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड्स।